तो हेलो बच्चों, आपका एक बार फिर स्वागत है आज के इस वीडियो में। यहाँ आज आपको कराने वाले हैं कक्षा नौवीं के यहाँ पे आपका वर्क सीट है, ठीक है। आपका तारीख छः दस दो हज़ार इक्कीस यानी आपका आज छः अक्टूबर की ये वर्कशीट है। यहाँ पे आपका अध्याय क्या दिया है, संधि के अंतर्गत हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पे गुण स्वर संधि के बारे में, ठीक है। तो चलिए फटाफट सभी क्वेश्चन के आंसर आपको दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको जो है विद्यार्थी का नाम लिख लेना है, इसके बाद आपका यहाँ पे विद्यालय का नाम। और देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है गुण स्वर संधि का आपका विधायक सूत्र यहाँ पे लिखना है, ठीक है। गुण संधि विधायक का सूत्र लिखा, यानी आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा, आपको ये लिख देना है। क्या लिखना है बच्चों आपको यहाँ पे, विधायक का सूत्र हो जाएगा आद गुणा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सेकंड में लिखा है संधि विच्छेद कुरुत, आपको इन दो आपको लिखा है गणेशा लिखा है और महेश्वरा, आपका इन दोनों का संधि विच्छेद करना है। तो आंसर में आपका पहले में लिख देना है गणधन ईसा हो जाएगा, ठीक है। आपका ये गणेशा हो जाता है, आपका ये गुण स्वर संधि का उदाहरण है। साथ ही आपका सेकंड में यहाँ पे लिखा हुआ है महेश्वरा, यानी महाधन ईश्वरा आप लिखेंगे, इसका आपका सही आंसर हो जाएगा, आपका महेश्वरा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड में चलते हैं, यहाँ पे क्या लिखा गया है, यहाँ पे आपका लिखा गया है संधि युक्ता कुरु, यानी आपको इन दो के संधि आपको लिखना है। आपका रमाधन, इसे आपको इसमें विच्छेद दिया गया है, आपको इसका नाम लिखना है। तो पहला आपका रमा रमाधन ईसा हो जाएगा, सेकंड में आपका देवधन ईसा। तो देखिए पहले का आपका आंसर क्या हो जाएगा, रमेशा हो जाएगा, दूसरे का आपका यहाँ पे देवेशा हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद चलते हैं अगला क्वेश्चन हमारा है चौथा।
क्या इंग्लिश बोलने से लगता है आपको डर? तो डरना बंद कीजिए और डाउटनट के इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के साथ आज ही जुड़ जाइए, जहां इंग्लिश के टॉप एक्सपर्ट आपको हिंदी भाषा के मदद से इंग्लिश बोलना सिखाएंगे, वो भी एकदम बेसिक से। अगर आप इंग्लिश बोलने से हिचकिचाते हैं, अपने इंटरव्यू के लिए इंग्लिश सीखना चाहते हैं, अपने आप को इंग्लिश में हीरो बनाना चाहते हैं, तो ये कोर्स आपके लिए है। आज ही डाउटनट ऐप पर आकर ये कोर्स खरीदिए और अपने खुलकर इंग्लिश बोलने के सपने को पूरा कीजिए।
तो यहाँ पे आपका लिखा है संधि युक्तम कुरु, यानी आपको इसमें भी आपका विच्छेद दिया गया है, आपको इस क्वेश्चन में भी पहला और दूसरा में आपको संधि का नाम लिखना है। तो आपका सूर्य धन उदय क्या होता है, आपका सूर्योदय होता है, ठीक है, सूर्योदय। इसके बाद परधन उपकारा, आपका ये भी गुण स्वर संधि का ही है, क्योंकि हम टॉपिक ही पढ़ रहे हैं आपका गुण स्वर संधि, तो आपका ये हो जाएगा परोपकारा, यानी परोपकारा परधन उपकारा, आपका ये सही हो जाता है, ठीक है। इसके बाद लास्ट आपका क्वेश्चन यहाँ पे पांचवा है, इसमें क्या दिया गया है, आपको इसमें विच्छेद करना है। तो रक्षोपाय, यानी आपका क्या हो जाएगा, रक्षा धन उपाय, आपका ये सही आंसर हो जाएगा। सेकंड का आपका यहाँ पे लिखा है महोदया, तो इसका क्या हो जाएगा, महाधन उदया, आपका ये राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए हमने यहाँ पे पांच क्वेश्चन थे, सभी क्वेश्चन के यहाँ पे आंसर हमने क्या किया, एक एक क्वेश्चन के आपके सही आंसर यहाँ पे बता दिया गया है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है। यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो ऐसे ही लगातार वीडियो आप देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आगे आपको हमेशा प्रॉपर तरीके से नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।